नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 7 अक्टूबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, RTS,S मलेरिया टीके के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथनों का चयन कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, यह विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अनुशंसित अब तक का पहला मलेरिया रोधी टीका है। तो यहाँ पर बात हो रही है RTS,S मलेरिया टीके के बारे में। आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि RTS,S, जिसका व्यापारिक नाम मॉस्क्यूरिक्स है, वह विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा अनुमोदित किया गया है और वह दुनिया का पहला वैक्सीन है जिसमें मलेरिया को कम करने की क्षमता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन बिल्कुल सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, टीके का लक्ष्य विशेष रूप से उप सहारा अफ्रीका के बच्चों को कवर करना है। अगर हम इस वैक्सीन की बात करें तो यह वैक्सीन पी फॉल्सीफेरम के खिलाफ काम करती है, जो विश्व स्तर पर सबसे घातक मलेरिया परजीवी है और अफ्रीका में सबसे अधिक प्रचलित है। और इसी को देखते हुए यह वैक्सीन घाना, केन्या, मालावी जैसे देशों में 8 लाख से अधिक बच्चों को दिया गया है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो दूसरा कथन है वह भी बिल्कुल सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, टीके को जीएसके द्वारा विकसित किया गया है और यह विश्व स्वास्थ्य संगठन की ई 2025 पहल का एक अनिवार्य हिस्सा है। तो यहाँ पर यह कथन भी बिल्कुल सही है। इस टीके को जीएसके यानी कि ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन कंपनी के द्वारा बनाया गया है और यह विश्व स्वास्थ्य संगठन की ई 2025 पहल का अनिवार्य हिस्सा है। अगर हम ई 2025 पहल की बात करें तो 21 अप्रैल 2021 को विश्व मलेरिया दिवस से पहले WHO के द्वारा 2025 तक 25 चिन्हित देशों में मलेरिया के संचरण को रोकने के लिए ई 2025 पहल को शुरू किया गया था। और यहाँ पर जो इस वैक्सीन को बनाने का काम किया गया है वह WHO के ई 2025 का एक प्रमुख हिस्सा है, क्योंकि इसी के द्वारा इन देशों में मलेरिया को खत्म करने की योजना बनाई जा रही है। यानी कि यहाँ पर तीसरा कथन भी बिल्कुल सही है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पर तीनों के तीनों कथन सही हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है WHO recommends first anti malarial vaccine. आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, क्रिया विज्ञान या चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार 2021 डेविड जूलियस और अर्डेम पटापौटियन को मानव शरीर ताप और दाब को कैसे आभास करता है पर कार्य करने के लिए प्रदान किया गया है।
अपने शोध में उन्होंने पाया कि उष्मा के प्रति शरीर का रिसेप्टर केवल तभी सक्रिय होता है जब तापमान, और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपसे ये पूछा जा रहा है कि जिस रिसेप्टर की खोज की गई है डेविड जूलियस और अर्डेम पटापौटिन के द्वारा, वह रिसेप्टर कितने तापमान पर सक्रिय होता है? और यहाँ पर इसका आंसर होगा option number A 40 degree Celsius से अधिक होने पर। तो याद रखिए, जिस रिसेप्टर की खोज यहाँ पर इन दोनों के द्वारा किया गया है वह 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक होने पर ही एक्टिव होता है, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। इससे जुड़ा हुआ न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है सेंसिंग हीट, और यहाँ पर इस बात की चर्चा की गई है जिसको कि आपको ध्यान से नोट कर लेना है। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा अपीलीय प्राधिकरण के संदर्भ में गलत है जो विश्व व्यापार संगठन के विवाद समाधान तंत्र का एक हिस्सा है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर जो तीन कथन दिए गए हैं उसमें से कौन सा कथन गलत है। यहाँ पर पहला कथन है, यह सात सदस्यों का एक तदर्थ निकाय है और विश्व व्यापार संगठन पैनल द्वारा दिए गए निर्णयों पर अपीलों की सुनवाई के लिए अपीलीय अदालत के रूप में कार्य करता है। तो यहाँ पर चर्चा किया जा रहा है विश्व व्यापार संगठन के अपीलीय प्राधिकरण के बारे में, और पहले कथन में कहा गया है कि यह जो प्राधिकरण है उसमें सात सदस्य होते हैं और यह एक तदर्थ निकाय है, यानी कि एडहॉक बॉडी है। अगर हम अपीलीय प्राधिकरण की बात करें तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि डब्ल्यूटीओ का जो अपीलीय निकाय है उसकी स्थापना 1995 में विवादों के निपटारों को नियंत्रित करने वाले नियमों और प्रक्रियाओं की समझ यानी कि डीएसयू के अनुच्छेद 17 के तहत की गई थी और यह एक अस्थायी निकाय है जिसमें कि सात सदस्य होते हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि यह सात सदस्यीय तदर्थ निकाय है। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि यह निकाय एक अस्थायी निकाय है, यानी कि स्टैंडिंग बॉडी है, ना कि एडहॉक बॉडी। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, प्राधिकरण वर्ष 2019 से काम नहीं कर रहा है क्योंकि चीन ने मौजूदा रिक्तियों को भरने के हर प्रस्ताव को वीटो कर दिया है। अगर हम इस प्राधिकरण के सदस्यों की बात करें तो 11 दिसंबर 2019 को विश्व व्यापार संगठन के अपीलीय निकाय के शेष तीन सदस्यों में से दो का कार्यकाल समाप्त हो गया, यानी कि 2019 में इस अपीलीय निकाय में तीन सदस्य थे जिसमें से दो रिटायर हो गए और यहाँ पर अब नए सदस्यों को लाने की आवश्यकता थी, क्योंकि केवल एक सदस्य के रहते यहाँ पर किसी भी काम को नहीं किया जा सकता था। आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि इस अपीलीय निकाय में सात सदस्य होते हैं और यहाँ पर कहा गया है कि इस अपीलीय निकाय को समीक्षा करने के लिए कम से कम तीन सदस्यों की जरूरत होती है, यानी कि यहाँ पर जो कोरम है वह तीन सदस्यों का है। यानी कि 2019 में इसमें तीन सदस्य थे, लेकिन उनमें से दो सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो गया और यहाँ पर अब सिर्फ एक सदस्य बचे हुए थे, जिसके बाद यहाँ पर डब्ल्यूटीओ के द्वारा कुछ लोगों को नियुक्त करने का प्रयास किया गया, लेकिन यूएस के द्वारा नए सदस्यों की नियुक्ति को हर बार वीटो कर दिया गया। यहाँ पर यूएस का ये कहना था कि डब्ल्यूटीओ के द्वारा सही तरीके से काम नहीं किया जा रहा है और यहाँ पर जो अपीलीय निकाय है उसके साथ यूएस के बहुत सारे मतभेद थे और उसी को देखते हुए यूएस ने इस अपीलीय निकाय में किसी भी नए व्यक्ति के नियुक्ति को वीटो करके रखा है, जिसके कारण यह निकाय 2019 से काम नहीं कर पा रहा है, क्योंकि आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि इसको काम करने के लिए कम से कम तीन व्यक्तियों की आवश्यकता है। और इसके आधार पर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन भी गलत है, क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि चीन ने मौजूदा रिक्तियों को भरने के हर प्रस्ताव को वीटो कर दिया है, जबकि वह देश यूएस है, चीन नहीं। यानी कि यहाँ पर दूसरा कथन भी गलत है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, अपील पर परिचर्चा करने के लिए कम से कम पांच लोगों की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर यह कथन भी गलत है। मैंने आपको अभी-अभी कहा कि इस अपीलीय प्राधिकरण में सात सदस्य होते हैं, जिसमें से अपील पर चर्चा करने के लिए कम से कम तीन सदस्यों का उपस्थित होना आवश्यक है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पर पांच लोगों की आवश्यकता का जिक्र किया गया है। यानी कि यहाँ पर तीनों के तीनों कथन गलत है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर तीनों के तीनों कथन गलत हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन था ये अपीलीय प्राधिकरण को लेकर के डब्ल्यूटीओ के। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है ट्रेड मल्टीलेटरलिज्म एट रिस्क। आइए अब क्वेश्चन नंबर चार पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, पदोन्नति में आरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथनों का चयन कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, अनुच्छेद सोलह फोर ए यह प्रावधान करता है कि राज्य अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के पक्ष में पदोन्नति के मामले में आरक्षण के लिए कोई भी प्रावधान कर सकता है यदि राज्य के अधीन सेवाओं में उसका पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है। अगर हम अनुच्छेद सोलह फोर ए की बात करें तो आपको यहां पर ध्यान रखना है सतहत्तर संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से अनुच्छेद सोलह में एक नया खंड फोर ए को जोड़ा गया, जो राज्य को अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के कर्मचारियों को पदोन्नति के मामले में आरक्षण का प्रावधान करने का अधिकार देता है, यदि राज्य को यह लगता है कि उन्हें सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिला है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है इक्यासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 द्वारा जोड़े गए अनुच्छेद 16(4) बी ने एक विशेष वर्ष के लिए रिक्त एस सी एस टी कोटे को अगले वर्ष के लिए स्थानांतरित करने में सक्षम बनाया है। तो यहां पर बात हो रही है अनुच्छेद 16(4) बी की। आपको यह ध्यान में रखना है कि इस अनुच्छेद को 81th संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था। इस संशोधन ने राज्य को पिछले वर्षों से खाली हुई रिक्तियों को आगे बढ़ाने की अनुमति दी, जिसे हम कैरी फॉरवर्ड रूल का नाम देते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि अनुच्छेद 16(4) बी इक्यासीवें संविधान संशोधन के द्वारा ऐड किया गया था और इसी संशोधन के द्वारा कैरी फॉरवर्ड रूल को अपनाया गया, यानी कि राज्य पिछले वर्षों से खाली हुई रिक्तियों को आगे बढ़ा सकते हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन भी पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष 2020 में फैसला सुनाया था कि सार्वजनिक पदों पर पदोन्नति के मामले में आरक्षण मौलिक अधिकार नहीं है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। सर्वोच्च न्यायालय ने 2020 में अपने एक फैसले में कहा था कि सार्वजनिक पदों पर पदोन्नति के मामले में जो आरक्षण मिलता है वह मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन भी पूरी तरीके से सही है। और अगर इसके आधार पर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर सारे के सारे कथन बिल्कुल सही हैं। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन था पदोन्नति में आरक्षण के संदर्भ में, इसको आप लोग ध्यान से देख लेंगे। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है government ask top court to set quota norms for promotion. और यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ग्रुप ए रैंक के अधिकारियों में एस सी एस टी के लोगों की कमी के बारे में जिक्र किया गया है, जिसको आधार बना करके ये क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्न में से कौन सा हड़प्पा स्थल नहीं है? और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला ऑप्शन है छुंद्रो, दूसरा है कोटदीजी, तीसरा है सोहगौरा और चौथा है देसलपुर। अगर हम सोहगौरा की बात करें तो आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि सोहगौरा भारत के उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से लगभग 20 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में राप्ती नदी के तट पर एक गांव सोहगौरा में खोजा गया था। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोहगौरा। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं कृष्णा नदी विवाद के ऊपर। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि कृष्णा नदी बेसिन के जो राज्य हैं यानी कि महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश के बीच में कृष्णा नदी के बंटवारे को लेकर के एक विवाद था, जिसको निपटाने के लिए सरकार के द्वारा 1969 में कृष्णा जल विवाद न्यायाधिकरण की स्थापना की गई और इस न्यायाधिकरण ने 27 मई 1976 को अपना अंतिम निर्णय भारत सरकार को प्रस्तुत किया। साथ ही उस समय यह निर्धारित किया गया कि ये जो निर्णय लिया गया है उसकी समीक्षा किसी सक्षम प्राधिकारी या न्यायाधिकरण के द्वारा 31 मई 2000 के बाद किसी भी समय किया जा सकता है। और इसी को देखते हुए 2004 में इन तीनों राज्यों के द्वारा एक अनुरोध किया गया और उसको मानते हुए भारत सरकार ने दूसरे कृष्णा जल विवाद न्यायाधिकरण का गठन किया, जिसने अपना फैसला 31 दिसंबर 2010 को दिया। आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि 2014 में तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ, यानी कि तेलंगाना जो है यहाँ पर चौथे राज्य के रूप में है। और यहाँ पर जब से तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ है तब से आंध्र प्रदेश का ये कहना है कि कृष्णा नदी के जल बंटवारे में तेलंगाना को एक अलग राज्य के रूप में शामिल करना चाहिए और यहाँ पर जो कृष्णा जल का बंटवारा है वह तीन के बजाय चार राज्यों के बीच में फिर से करना चाहिए। लेकिन इसका विरोध कर्नाटका और महाराष्ट्र के द्वारा किया जा रहा है। यहाँ पर इन दोनों राज्यों का कहना है कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ है और इसीलिए तेलंगाना को आंध्र प्रदेश के जो हिस्से में पानी आया है उसमें से कुछ पानी तेलंगाना को देना चाहिए। जबकि यहाँ पर आंध्र प्रदेश का कहना है कि चूंकि तेलंगाना यहाँ पर चौथा राज्य है इसीलिए कृष्णा नदी के जल का जो बंटवारा है वह इन चार राज्यों में नए सिरे से करना चाहिए और इसी को लेकर के यहाँ पर विवाद चल रहा है। तो आपको इस विवाद के बारे में इंपॉर्टेंट बातें मैंने आपको यहाँ पर बता दी हैं कि आखिर ये विवाद क्या है, जिसको कि आपको ध्यान में रखना है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े हुए हैं, इसको आप लोग जरूर पढ़ लेंगे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।